हे एवरीवन, मैं अनु आज आपको एक बहुत ही प्यारी सी law of attraction की सक्सेस स्टोरी सुनाने वाली हूँ, जिससे आपको ये पता चलेगा कि बिना किसी टेक्निक को किए आप अपने ज़िंदगी को बदल सकते हैं। क्यों अपने आप से प्यार करना ज़रूरी है, ये सारी चीज़ें मैं आज आपको स्टोरी के थ्रू सुनाऊँगी। ये स्टोरी जब मैंने पढ़ी तो मुझे लगा कि आप लोगों के लिए सुनना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ स्टोरी को शेयर कर रही हूँ। उसके पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने कोर्स बुक नहीं लिया है तो उसे ज़रूर लें, फॉलो करें और अपनी लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर लें। लोगों ने कोर्स बुक को लिया है, उनके एक्सपीरियंस मैं हर रोज़ शेयर करती हूँ। Instagram पे बहुत सारे लोगों के एक्सपीरियंस शेयर किए हैं मैंने, वहाँ पे जाके पढ़ो या चैनल पे कम्युनिटी में भी मैंने पोस्ट किया है, बहुत सारे लोगों के एक्सपीरियंस पोस्ट किए हैं, उनको भी आप पढ़ो और देखो लोगों ने कितने अच्छे अच्छे सक्सेस अपने पोस्ट किए हैं, जिन्हें पढ़ के आपको भी खुशी होगी। तो आपके लिए कोर्स बुक को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, तो उसे लो और एक बार उसे फॉलो करो और अपने लाइफ के मैजिक, अपने लाइफ में मैजिक होते हुए देखो। जब आपके पास एक चांस है तो इस चांस को मिस मत करना। कोर्स बुक के लिए आपको मुझे मेल करना है या फिर मुझे Instagram पे मैसेज करना है। तो चलिए हम अपने स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। ये जो स्टोरी है वो राजीव एम भाटिया की है और उन्होंने लिखा है। मैंने 2009 में द सीक्रेट video देखा और तब मुझे अपने जीवन में अपनी असफलताओं के मूल कारण का एहसास हुआ। मुझे यह स्वीकार करना होगा कि वीडियो ने मेरे जीवन को पूरी तरह से बदल दिया। वीडियो देखने से पहले मैं अनजाने में द सीक्रेट की मूल बातों को फॉलो कर रहा था, जैसे कि उस चीज़ की कल्पना करना जो मैं चाहता था। हालांकि इसे कैसे कर रहा था यह प्रभावी नहीं था, क्योंकि उन प्रयासों में बहुत सारे नकारात्मक विचार शामिल थे। वीडियो ने मुझे एहसास कराया कि मैं कहाँ गलत हो गया और मैंने इसे बदलने के लिए कड़ी मेहनत करी। पहले मैं दूसरों की गलतियों को गिनता था। मेरी एक मानसिकता थी कि बिना बड़े संघर्ष के जीवन में कुछ भी नहीं आएगा और मुझे अपनी असफलताओं और अपने विरोधियों के लिए एक मजबूत नकारात्मक भावना थी। वीडियो देखने के बाद मुझे यह एहसास हुआ कि किसी से या किसी चीज़ से नफरत करने का मतलब है कि आप वास्तव में ब्रह्मांड की परम शक्ति से नफरत कर रहे हैं। मैंने अपने जीवन में एक साधारण बदलाव किया। मैंने अपने आसपास की हर चीज़ से प्यार करना शुरू कर दिया और मुझे अपने मनचाहे परिणाम मिलने लगे। हालांकि मुझे यह स्वीकार करना होगा कि दूसरों की आलोचना को बंद करने के लिए और सभी से प्यार करना शुरू करने के लिए मेरे लिए आसान नहीं था।
अगर मैं यह नहीं कर पाता तो कम से कम मैं उस व्यक्ति और उस स्थिति को अनदेखा कर देता जिनसे मैं प्यार नहीं कर सकता। मुझे इस पर काम करने में लगभग तीन साल लग गए और अब मैं स्पष्ट रूप से अंतर महसूस कर सकता हूँ। मेरी आर्थिक स्थिति अब काफ़ी बेहतर है। मैंने एक नया घर और एक नई कार ली। मेरे मन को शांति प्राप्त हुई। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस प्रक्रिया के दौरान मैंने अपने जीवन में दिशा प्राप्त की। मैं वास्तव में उन लोगों की मदद करना चाहता हूँ जो अपने जीवन से खुश नहीं हैं और इसके लिए मैंने एक तनाव प्रबंधन सेवा कंपनी चलाने का फैसला किया। मैंने पहले ही लोगों से मिलना शुरू कर दिया और मुझे लगता है कि मैं उनके लिए बहुत कुछ कर सकता हूँ। तो अब मैं एक ऐसा व्यक्ति हूँ जो कुछ साल पहले अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए मदद मांग रहा था, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा था और मैं अब दूसरों की मदद करने के लिए तैयार हूँ क्योंकि इससे मुझे वास्तविक खुशी मिलती है। मैं अब खुद को एक महान स्थिति में महसूस करता हूँ और यह मेरे जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक है। रोंडा बर्न का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने मुझे जीवन में मेरी दिशा दी। वाह, देखा आपने कितनी प्यारी success story थी इनकी। इन्होंने कुछ भी नहीं किया, कोई टेक्निक नहीं की, सिर्फ इन्होंने आलोचना बंद कर दी, क्रिटिसिज्म बंद कर दिया। सेल्फ लव का सबसे फर्स्ट स्टेप जो है यही है कि आप हर तरीके के क्रिटिसिज्म को बंद कर दें। मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ, चीज़ों की बुराई करना बंद कर दो और सबसे पहले आपको अपने आप से शुरुआत करनी होती है कि आपको अपनी बुराई करना बंद कर दे, देना चाहिए। जब आप ये करते हो तो लोगों में भी आपको बुराई नहीं दिखेगी। और जैसे ही आप आलोचना बंद कर देते हो, क्रिटिसिज्म बंद कर देते हो, तो आप देखोगे कि आपकी लाइफ सच में बदल गई है। क्योंकि जब आप बुराई करना बंद कर दोगे तो आपका ध्यान सिर्फ अच्छाई पे रहेगा। और एक बात आप क्लियरली जानते हो कि जहाँ भी आपके विचार होंगे, जहाँ भी आपका ध्यान होगा, वो चीज़ एक्सपैंड होगी, वही चीज़ आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट होगी। तो ये भी एक आसान तरीका है, आप इसे कितने दिनों में अपनाते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। कल जो मैंने video अपलोड की थी उस video को आप देखना, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है। उसमें मैंने आपको बताया है कि क्या हम गलती करते हैं, किसी चीज़ को मैनिफेस्ट नहीं कर पाते हैं, आखिर उसमें क्या गलती है। उसमें मैंने ये भी बताया है कि अपने ऊपर आपको वर्क करना है, तो ये उन्हीं चीज़ों में से एक है कि आपको अपने ऊपर वर्क करना है कि क्रिटिसिज्म नहीं करना है, आलोचना नहीं करनी है आपको। उस video की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसको एक बार देखना, आपको खुद पता चल जाएगा कि ये चीज़ें क्यों इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
एक बार खुद सोचो, जब आप चारों तरफ से पॉजिटिव अटैक करोगे अपने माइंड पे, पॉजिटिव बनाने के लिए उसे सब कुछ करोगे, तो सोचो आपकी लाइफ कितनी जल्दी चेंज होगी। सिर्फ एक प्रैक्टिस आप लोगों को इतना अच्छा बना सकती है, तो अपने ऊपर की गई दो चार प्रैक्टिस आप लोगों को कितना आगे लेकर जाएगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपको आपकी लाइफ में ये तक नहीं पता कि मुझे क्या करना है, क्या बनना है, या जो आप बनना चाहते हो वो नहीं बन पा रहे, तो वो सब कुछ आपको मिलेगा, वो सब कुछ आपको यूनिवर्स बताएगा, गाइड करेगा, आपको गाइड किया जाएगा। उसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे राजीव की जिनकी स्टोरी मैंने बताई अभी आप लोगों को, इन्हें नहीं पता था कि इन्हें लाइफ में क्या करना है, लेकिन इन्होंने जब आलोचना को बंद किया तो देखिए इन्हें पता चल गया कि इन्हें किस चीज़ की कंपनी खोलनी है, ओपन करनी है, स्टार्ट करनी है। तो इन्होंने वो काम किया और इन्हें सफलता मिली। तो आप लोगों को भी अगर नहीं पता है तो आप लोगों को भी गाइड किया जाएगा। अगर आप लोगों को नहीं पता है आप लोगों को क्या करना चाहिए तो आप लोगों को गाइड किया जाएगा। इनफैक्ट अगर आप अभी वीडियो को देख रहे हो तो आपको गाइड ही किया जा रहा है कि आपको आलोचना बंद करनी है। आखिर आपने ये वीडियो क्यों देखा, क्यों सुन रहे हो अभी आप मेरी बात? इसीलिए क्योंकि आप ये काम करो, यूनिवर्स आपको गाइड कर रहा है। इसी तरीके से यूनिवर्स हमसे बात करता है आसपास की चीज़ों को दिखा के। और जब आप इस मैसेज को नहीं लेते हो तो आप यूनिवर्स की बात नहीं मानते हो। तो आपको जो है अभी मेरी बात माननी चाहिए, इस वीडियो की बात माननी चाहिए और आज से ही क्रिटिसिज्म बंद करने की प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी चाहिए। एक दिन में ये नहीं होता है। मैंने बहुत लोगों को ये चीज़ सिखाई है कि आपको जो है किसी की आलोचना नहीं करनी है, चाहे वो पर्सन बुरा है, अगर आप उसको माफ़ नहीं कर सकते तो उसको जाने दो, अपना ध्यान हटा लो। और राजीव ने भी यही प्रैक्टिस की, तो आपको भी यही करना है। और राजीव का जो निगेटिव बिलीफ था कि संघर्ष से ही चीज़ें मिलती हैं, इन्होंने उसको भी चेंज किया। तो आप भी अपने इस तरीके से बिलीफ पे वर्क करो, अपने बिलीफ्स को चेंज करने पे वर्क करो, ना कि सिर्फ किसी चीज़ को मैनिफेस्ट करने पे। आई होप आपको ये सारी बातें समझ में आ गई हों और मेरी बात आप मानोगे और जो मैं कहती हूँ उसको करोगे। कोर्स बुक को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। जिन्होंने भी लिया है वो अपनी स्टोरी मुझे शेयर कर सकते हैं, मैं उसे पोस्ट करूँगी। बहुत सारी स्टोरीज आई हैं जो कि मैं कल से पोस्ट करने वाली भी हूँ। और हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहते हो तो मुझे मेल करना या फिर मुझे Instagram पे मैसेज करना। आज के लिए मैं इस वीडियो को इतना ही रखूंगी। Thank you so much for watching. God bless you all and I love you all.